हेलो स्टूडेंट्स, अगर हमसे पूछा जाए कि कुछ ऐसी चीज़ों के नाम बताइए जो खाने में खट्टी लगती हैं, तो हमारे दिमाग में बहुत से जवाब आते हैं, जैसे lemon, orange, tomato, curd, vinegar, tamarind etcetera. इन सभी में बच्चों शायद आप जानते भी होंगे कि लेमन एंड ऑरेंज में सिट्रिक एसिड होता है, जिसे हम साइट्रिक एसिड भी बोलते हैं। टोमेटो में ऑक्जेलिक एसिड होता है, कर्ड में लैक्टिक एसिड होता है, विनेगर में एसिटिक एसिड होता है और टैमरिंड जिसे इमली भी कहते हैं, इसमें टार्टरिक एसिड होता है। एक चीज़ कॉमन हमको समझ में आ रही है कि इन सभी चीज़ों में एसिड किसी न किसी फॉर्म में प्रेजेंट है। तो इन जनरल हम लोग कह सकते हैं कि acids are sour in taste. Okay, इसी तरह से कभी नहाते समय या साबुन से मुंह धोते समय हमारे मुंह में अगर साबुन का पानी चला गया तो उसका बड़ा अजीब सा टेस्ट आता है हमको, है ना। तो हमें ये भी मालूम है कि जो सोप होता है ये बेसिक नेचर का होता है, तो हम कह सकते हैं कि bases are bitter in taste. लेकिन जब हमको प्रैक्टिकल करने के लिए लैब में ले जाया जाता है तो लैब में जाने से पहले ही टीचर बहुत ही स्ट्रिक्ट वार्निंग दे देती है कि कोई भी स्टूडेंट किसी भी केमिकल को टच नहीं करेगा हाथ से। क्यों? क्योंकि लैब में बहुत तरह के केमिकल्स होते हैं और वो केमिकल्स कोरोसिव हो सकते हैं और हमारे लिए डेंजरस हो सकते हैं, मीन्स हमको वो, हम उनसे जल भी सकते हैं, इसलिए स्ट्रिक्टली मना कर दिया जाता है। अब ऐसे केसेस में जो भी केमिकल्स हैं उनके बारे में हमको कैसे पता चलेगा कि ये एसिडिक नेचर का है या बेसिक नेचर का है? तो केमिकल्स को टेस्ट करने के लिए एक ग्रुप ऑफ सब्सटेंस को सेलेक्ट किया गया है जिनका बिहेवियर एसिडिक मीडियम में डिफरेंट होता है और बेसिक मीडियम में डिफरेंट होता है, और इतना सिग्निफिकेंट होता है कि हम आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि गिवन सॉल्यूशन एसिडिक नेचर का है या बेसिक नेचर का है। तो ऐसे सब्सटेंसेस को कहा जाता है इंडिकेटर।
ये इंडिकेटर्स इंडिकेट करते हैं कि गिवन सॉल्यूशन एसिडिक नेचर का है या बेसिक नेचर का है। ओके, तो बच्चों हम इंडिकेटर को डिफाइन कर सकते हैं कि indicator is a substance that changes its color or smell in acidic and basic medium. Okay, अब इसका मतलब हुआ बच्चों कि इंडिकेटर दो तरह के होते हैं। कुछ इंडिकेटर अपना एसिडिक मीडियम में डिफरेंट कलर शो करते हैं और बेसिक मीडियम में डिफरेंट कलर शो करते हैं, जबकि कुछ इंडिकेटर ऐसे होते हैं जिनकी स्मेल चेंज हो जाती है। मीन्स एसिडिक मीडियम में उनकी स्मेल अलग होती है और बेसिक मीडियम में उनकी स्मेल डिफरेंट होती है। ओके, अब वो इंडिकेटर्स कैसे भी हों, इन सभी इंडिकेटर्स को हम लोग मेनली टू ग्रुप में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट ग्रुप है नेचुरल इंडिकेटर्स। ये हमें बच्चों नाम से ही समझ में आ रहा है कि नेचुरल इंडिकेटर हम उन इंडिकेटर्स को कहते हैं जो हमें नेचर से मिलते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि indicators derived from natural sources are called natural indicator.
नेचुरल इंडिकेटर्स का बच्चों एक बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल हम लोग अपनी डेली लाइफ में भी देखते हैं। जैसे सपोज़ हम खाना खा रहे हैं, खाना खाते समय सब्ज़ी की करी या अचार, पिकल कुछ भी हमारे कपड़े पे गिर जाता है तो वहाँ पर तुरंत येलो कलर का एक स्टेन हो जाता है, दाग लग जाता है हल्दी की वजह से, ठीक है। अब जब उस दाग को धोने के लिए, उस स्टेन को वॉश करने के लिए हम उस पर साबुन लगाते हैं तो हम देखते हैं कि वो जो येलो कलर का स्टेन था वो अब रेड कलर का हो गया है। कभी नोटिस किया आपने ऐसा? हम्म तो और फिर अगर उसको साबुन लगा के रगड़ दिया हमने और फिर खूब पानी से उसको फिर से वॉश किया जिससे सारा साबुन उसमें से निकल गया, तो हम देखते हैं कि जब उसमें से सारा सोप निकल गया तो वो स्टेन जो था वापस येलो कलर का हो गया। तो ऐसा क्यों हुआ? क्यों ये ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जो सोप है वो बेसिक नेचर का होता है, तो बेसिक मीडियम में टर्मरिक ने, हल्दी ने अपना कलर चेंज किया और जब सोप निकल गया और न्यूट्रल मीडियम आया तो वो हल्दी का जो स्टेन था वापस अपने ओरिजिनल कलर में आ गया। तो यहाँ पर टर्मरिक एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है नेचुरल इंडिकेटर का। ओके, एग्जाम्पल वन है टर्मरिक। और भी एग्जाम्पल है जैसे लिटमस। लिटमस के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे कि लिटमस जो होता है ये एक हम लाइकेन से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, तो लाइकेन तो नेचर में ही मिलती है, है ना, और उसका एक्सट्रैक्टेड फॉर्म है लिटमस जो है हमारा एसिडिक मीडियम में रेड कलर शो करता है और बेसिक मीडियम में ब्लू कलर शो करता है। डिफरेंट इंडिकेटर एसिडिक और बेसिक मीडियम में कौन-कौन से कलर देते हैं, इसको हम लोग इसी वीडियो में आगे चल के देखेंगे। ओके, नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा रेड कैबेज। रेड कैबेज की जो लीव्स होती हैं उनका हम लोग एक्सट्रैक्ट निकाल लेते हैं और वो भी इंडिकेटर का काम करती है। ओके, इसी तरह से बहुत से फूल हैं, फ्लावर्स हैं जो इंडिकेटर की तरह काम करते हैं, जैसे कि पिटूनिया का फ्लावर होता है, विंटर टाइम में होता है, शायद आपने देखा भी होगा। इसी तरह जीरेनियम का फ्लावर होता है, चाइना रोज है, बहुत ही कॉमन, ओके, एटसेट्रा। तो ये सारे एग्जाम्पल हो गए हमारे नेचुरल इंडिकेटर के। सेकंड टाइप है हमारा इंडिकेटर का सिंथेटिक इंडिकेटर। सिंथेटिक इंडिकेटर नाम से ही मालूम हमें समझ में आ रहा है कि ये सिंथेसाइज किए जाते हैं, means they are synthesized in the lab. Means हम कह सकते हैं ये मैन मेड होते हैं। ओके, इसका एग्जाम्पल है फिनोफ्थेलिन। दूसरा एग्जाम्पल है मिथाइल ऑरेंज। ये दो इंडिकेटर ऐसे हैं जो हम लोग काफ़ी फ्रीक्वेंटली लैब में यूज़ करते हैं। ओके बच्चों, मैंने आपको बताया था कि कुछ इंडिकेटर्स ऐसे होते हैं जो अपनी स्मेल चेंज करते हैं एसिडिक मीडियम में एंड बेसिक मीडियम में। तो ऐसे इंडिकेटर्स को हम लोग बोलते हैं ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स। तो ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर, इंडिकेटर्स को हम डिफाइन कर सकते हैं the substances whose odor, odor means smell, changes in acidic or basic medium. They are known as olfactory indicator. Okay, इसके एग्जाम्पल है vanilla, onion and clove.
ओके, ये तीन ऐसे एग्जाम्पल हैं, वनीला, अनियन एंड क्लोव, जिनकी स्मेल एसिडिक मीडियम में नहीं होती है, या इनकी स्मेल हम कह सकते हैं कि एसिडिक मीडियम में डिफरेंट होती है और बेसिक मीडियम में डिफरेंट होती है। ओके बच्चों, इस टेबल से आज हम लोग जानेंगे कि कैसे इंडिकेटर्स हमारी हेल्प करते हैं एसिड या बेस को पहचानने में। ओके, सबसे पहले हम लोग नेचुरल इंडिकेटर्स को लेते हैं, जिसमें फर्स्ट नाम है टर्मरिक का। टर्मरिक जो है एसिडिक मीडियम में येलो कलर शो करती है और बेसिक मीडियम में रेडिश ब्राउन कलर की हो जाती है। ओके, सेकेंड नाम है लिटमस। लिटमस एसिडिक मीडियम में रेड कलर शो करता है और बेसिक मीडियम में ब्लू कलर शो करता है। थर्ड है China rose. China rose acidic medium में पिंक कलर का होता है और बेसिक मीडियम में ये ग्रीन कलर शो करता है। ओके, नेक्स्ट है red cabbage. Red cabbage acidic medium में पिंकिश रेड हो जाती है और बेसिक मीडियम में रेड कैबेज का कलर कुछ ब्लूइश ग्रीन का हो जाता है। ओके, नेक्स्ट है हमारा सिंथेटिक इंडिकेटर। सिंथेटिक इंडिकेटर में फिनोफ्थलीन जो है एसिडिक मीडियम में कलरलेस रहता है, जबकि बेसिक मीडियम में ये पिंक कलर शो करता है। मिथाइल ऑरेंज एसिडिक मीडियम में पिंकिश रेड होता है, जबकि बेसिक मीडियम में ये येलो कलर का हो जाता है। ओके, नेक्स्ट है हमारा ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स। ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स में वनीला, अनियन और क्लोव। वनीला एसिडिक मीडियम में ये अपनी नॉर्मल स्मेल को शो करता है, नॉर्मल स्मेल होती है, लेकिन बेसिक मीडियम में ये अपनी स्मेल को लूज कर जाता है। इसी तरह से ओनियन भी अपनी नॉर्मल स्मेल को शो करता है in the acidic medium. Okay, लेकिन बेसिक मीडियम में ये भी ओडरलेस हो जाता है।
सिमिलरली क्लोव भी एसिडिक मीडियम में अपनी नॉर्मल स्मेल को दिखाता है, जबकि बेसिक मीडियम में ये भी ओडरलेस हो जाता है। ओके, तो इस तरह से इंडिकेटर्स हमें एसिड या बेस को पहचानने में हमारी हेल्प करते हैं। ओके।